नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji Special Classes में। मैं हूं निमाई साना, आपके समक्ष उपस्थित हूं साइकोलॉजी विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं व्यावसायिक आचरण एवं नीति टॉपिक पर बेस्ड practice set 2 के बारे में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि लास्ट क्लासेस के माध्यम से हमने इस टॉपिक पर बेस्ड practice set 1 को कवर किया है, जिसके अंतर्गत हमने लगभग 10 प्रश्नों को सॉल्व किए हैं और जाना है कि इस टॉपिक से रिलेटेड किस प्रकार के प्रश्न हमारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। और 68,500 में जो प्रश्न पूछे गए हैं, 69,000 में जो प्रश्न पूछे गए हैं, उनको भी कवर किया है और समझने की कोशिश की है कि इस टॉपिक पर बेस्ड किस तरीके के प्रश्न super tet एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। आशा करता हूं कि जितने भी प्रश्न हमने सॉल्व किए हैं वो सभी आपको ईजिली क्लियर हो पाए होंगे और आप जान पाए होंगे कि इस टॉपिक पर बेस्ड किस तरीके से हमें कंटेंट को कवर करना होता है और उनसे रिलेटेड किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। आज की क्लास में हम practice set 2 को सॉल्व करेंगे, जिसके अंतर्गत और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर डिस्कस करेंगे और जानेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि इस टॉपिक के अंतर्गत और किस तरीके से प्रश्न पूछे जा सकते हैं और जो हमने इस टॉपिक के कंटेंट को कवर किए हैं क्या वो हेल्पफुल है या नहीं है, और जो भी हमने कंटेंट के दौरान कवर किए हैं क्या उनसे रिलेटेड प्रश्न बनते हैं और बनते भी हैं तो किस तरीके के प्रश्न बनते हैं, इनको भी जानेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और जानते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन और इस practice set series का इलेवेंथ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर 11 में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स कि व्यावसायिक नैतिकता कितने प्रकार की होती है, यानी कि सीधा सीधा आपसे सिंपल सा प्रश्न पूछा गया कि जो आप व्यावसायिक नैतिकता पढ़ते हैं वो व्यावसायिक नैतिकता कितने प्रकार की होती है। ऑप्शन ए कहता है 2, ऑप्शन बी कहता है 3, ऑप्शन सी कहता है 4 और ऑप्शन डी कहता है 5। अब आपको बताना है कि व्यावसायिक नैतिकता कितने प्रकार की आप पढ़ कर आए हैं कंटेंट वाले पोर्शंस में। तो स्टूडेंट्स, व्यावसायिक नैतिकता जनरली हम दो प्रकार के पढ़ते हैं, एक होता है प्रमाणिक और दूसरा होता है वर्णनात्मक। तो उस हिसाब से क्वेश्चंस का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका दो प्रकार। आशा करता हूं कि आप भी क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक इजीली पहुंच पाए होंगे क्योंकि आपने कंटेंट को बहुत अच्छे से कवर किया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 12 आपसे कहता है स्टूडेंट्स की व्यावसायिक नैतिकता की जांच कैसे की जाती है। देखिए, जो आप व्यावसायिक नैतिकता को पढ़ते हैं इसकी जांच आप कैसे करते हैं ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए कहता है व्यावसायिक उद्यम से, ऑप्शन बी कहता है सामाजिक वातावरण से, ऑप्शन सी कहता है ए और बी दोनों से और ऑप्शन डी कहता है इनमें से कोई नहीं। तो व्यावसायिक नैतिकता की जो जांच की जाती है वो किसके थ्रू की जाती है ये आपको बताना है। कंटेंट वाले पोर्शंस में हमने डिटेल में जाना है कि व्यावसायिक नैतिकता क्या है और एक शिक्षक के व्यावसायिक नैतिक गुण किस प्रकार के होने चाहिए। इसके अंतर्गत हमने ये भी जाना कि व्यावसायिक नैतिकता की जो जांच की जाती है वो व्यावसायिक उद्यम के थ्रू की जाती है, यानी कि व्यावसायिक उद्यम के द्वारा व्यावसायिक नैतिकता की जांच की जाती है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए।
आशा करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुँच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि शिक्षक आचार संहिता के संदर्भ में कौन सा विकल्प उपयुक्त है। देखिए शिक्षक आचार संहिता मतलब एक शिक्षक के किस प्रकार के आचरण होने चाहिए और किस प्रकार की उनकी नीति होनी चाहिए, ये सभी एक शिक्षक के अंदर सम्मिलित होने चाहिए, उसको हम कहते हैं शिक्षक आचार संहिता। तो शिक्षक आचार संहिता के संदर्भ में कौन सा विकल्प आपका बेस्ट है? ऑप्शन ए कहता है यह मानक व्यवहार है, यानी कि एक स्टैंडर्ड बिहेवियर है। ऑप्शन बी कहता है सूचना पुस्तिका का संबंध शिक्षक आचार संहिता से है। ऑप्शन सी कहता है ए और बी दोनों, और ऑप्शन डी कहता है इनमें से कोई नहीं। तो स्टूडेंट शिक्षक आचार संहिता के संदर्भ में जो भी आपसे पूछा गया है, ये जो टॉपिक है, ये जो आपने व्यावसायिक आचरण एवं नीति टॉपिक को पढ़ा है, इसका रोल ही यही है कि एज अ टीचर आपकी जो आचरण है, आपकी जो बिहेवियर है, आपकी जो नीति है, वो सही ढंग से सम्मिलित होनी चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि आपका रोल क्या है और आप किस चीज़ के लिए बने हैं, तो आपका आचरण क्या है। तो इसी को ही हम शिक्षक आचार संहिता कहते हैं और इसीलिए हम इस टॉपिक को इतने डिटेल में पढ़ रहे हैं। तो ये एक तरीके से मानक व्यवहार तो है, क्योंकि एक स्टैंडर्ड बिहेवियर है। अगर आप बीएड या फिर डीएलएड का प्रशिक्षण नहीं लेते हैं तो आपको ये नहीं पता चलता कि एज अ टीचर आपको किस तरीके से पढ़ाना चाहिए और किसी भी टॉपिक को किस तरीके से आप ईजी बनाएं। तो इसके लिए ये एक मानक व्यवहार है, बिल्कुल सही बात है। और दूसरा ऑप्शन कहता है सूचना पुस्तिका का संबंध शिक्षक आचार संहिता से। देखिए सूचना पुस्तिका यानी कि जो पुस्तिका में आपको सूचनाएं दी जाती है उसका संबंध भी शिक्षक आचार संहिता से है, क्योंकि उसमें बताया जाता है कि एक शिक्षक का क्या रोल होना चाहिए या इस विषय को शिक्षक को किस तरीके से पढ़ाने चाहिए। तो दोनों ही ऑप्शन आपके जो है शिक्षक आचार संहिता के संदर्भ में राइट है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका option number C. I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपसे कहता है कि ऐतिहासिक तौर पर व्यावसायिक नैतिकता के प्रति रुझान कब बढ़ा। देखिए ऐतिहासिक तौर पर जो व्यावसायिक नैतिकता है इसके प्रति रुझान कब बढ़ा, ये आपसे पूछा गया। ऑप्शन ए कहता है 1960 से 1970, ऑप्शन बी कहता है 1970 से 1980 के बीच, ऑप्शन सी कहता है 1980 से 1990 के बीच और ऑप्शन डी कहता है 2000 से 2010 के बीच। अब आपको बताना है कि जो ऐतिहासिक तौर पर व्यावसायिक नैतिकता के प्रति रुझान है वो कब बढ़ा। जो भारत में जो व्यावसायिक शिक्षा की जो शुरुआत हुई वो लगभग 1986 में हुई, यानी कि व्यावसायिक शिक्षा कह लीजिए या फिर व्यावसायिक नैतिकता कह लीजिए। तो भारत में जो व्यावसायिक नैतिकता पर जो जोर दिया गया या इसकी जो शुरुआत हुई व्यावसायिक नैतिकता की, इसकी शुरुआत 1986 में हुई है, यानी कि 1986 में इसकी स्टार्टिंग हुई है। तो आप एक बात बताइए, अगर इसकी शुरुआत 1986 में हुई है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं इसकी जो योजनाएं हैं वो पहले से चली आ रही है और ये लागू इस समय हुआ, इसका मतलब इस पर कार्य भी इसी समय किया गया है। इसी कारण जो है व्यावसायिक नैतिकता के प्रति जो रुझान बढ़ा, ये 1986 जो अगर आप ऑप्शंस के अकॉर्डिंग भी देखें तो 1960 से 70 में नहीं हो सकता, 70 से 80 में नहीं हो सकता और 2000 से 2010 में भी नहीं हो सकता। बचा हुआ ऑप्शन है 1980 से लेकर 1990 तक, क्योंकि जो 96 है वो इसके ही बीच में आता है। और व्यावसायिक नैतिकता की जो शुरुआत है वो भारत में 1986 में हुई है और इसी वजह से व्यावसायिक नैतिकता के प्रति जो रुझान बढ़ा है वो 1980 से 1990 के दशक में बढ़ा है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका सी। और कंटेंट वाले पोर्शंस में भी हमने इसमें डिटेल में जानकारी ली है कि व्यावसायिक नैतिकता के प्रति जो आकर्षण है वो 90 के दशक में बढ़ा, यानी कि 1980 से लेकर 1990 के बीच में बढ़ा। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका सी। I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न आपसे कहता है स्टूडेंट्स की कॉर्पोरेट सामाजिक जिम्मेदारी क्या है। देखिए कॉर्पोरेट सामाजिक जिम्मेदारी क्या है ये आपसे पूछा गया है। तो कॉर्पोरेट का मतलब क्या होता है और सामाजिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, यानी कि कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी और सामाजिक रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके बीच में रिलेशंस को आपसे पूछा गया है। तो आपको बताना है इसका क्या मतलब है। ऑप्शन ए कहता है कंपनी एवं समाज के नैतिक आधार एवं कर्तव्य पर आधारित। यहाँ पर थोड़ा सा टाइपिंग एरर स्टूडेंट्स, ये क्या नहीं है, तय है, तो आधारित है। ऑप्शन बी कहता है औद्योगिक क्षेत्र के विकास से संबंधित है। ऑप्शन सी कहता है औद्योगिक कर्मचारी एवं कंपनी के बीच समन्वय से संबंधित है। और ऑप्शन डी कहता है उपयुक्त में से कोई नहीं। अब आपको बताना है कि कॉरपोरेट सामाजिक जिम्मेदारी क्या है, ये आपको बताने हैं। तो स्टूडेंट्स कॉरपोरेट का मतलब होता है कंपनी से रिलेटेड और सामाजिक का मतलब आप जानते हैं समाज से रिलेटेड। तो कॉरपोरेट सामाजिक जिम्मेदारी का मतलब होता है कि कंपनी एवं समाज के नैतिक आधार, जो नैतिक आधार होते हैं, जो आधार डिसाइड किए जाते हैं उचित उनको और कर्तव्यों पर आधारित होते हैं, यानी कि कॉरपोरेट कंपनी के क्या कर्तव्य है और समाज के क्या कर्तव्य है, इस पर बेस्ड होता है कंपनी एवं समाज के नैतिक आधार एवं कर्तव्य, जिसको हम कहते हैं कॉरपोरेट सामाजिक जिम्मेदारी। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि बाकी जो ऑप्शन है वो औद्योगिक क्षेत्र के विकास से संबंधित है तो इसलिए ये नहीं हो सकता। और ऑप्शन सी कहता है औद्योगिक कर्मचारी एवं कंपनी के बीच समन्वय से संबंधित है, औद्योगिक कर्मचारियों का कोई मतलब नहीं होता इसलिए ये भी नहीं है। और ऑप्शन नंबर डी भी नहीं हो सकता, तो बचा हुआ ऑप्शन आपका ए है। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी ईजिली पहुँच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स की व्यावसायिक नैतिकता के प्रकार है, यानी कि आपसे पूछा गया है कि जो व्यावसायिक नैतिकता है उसके कौन कौन से प्रकार है। तो ऑप्शन ए कहता है प्रमाणिक, ऑप्शन बी कहता है वर्णनात्मक, ऑप्शन सी कहता है ए और बी दोनों, और ऑप्शन डी कहता है इनमें से कोई नहीं। अब आपको बताना है कि व्यावसायिक नैतिकता कितने प्रकार की होती है। तो ये आप जानते हैं बहुत अच्छे से कि व्यावसायिक नैतिकता आपकी दो प्रकार की है, एक है आपकी प्रमाणिक और दूसरा है वर्णनात्मक। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका option number C. I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 17 आपसे कहता है कि पेशेवर नैतिकता के मानक कौन शामिल है, यानी कि जो पेशेवर नैतिकता या व्यावसायिक नैतिकता हम जिसको कहते हैं उसके मानक में कौन-कौन शामिल है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए कहता है व्यक्तिगत और कॉरपोरेट मानक, ऑप्शन बी कहता है केवल व्यावसायिक दृष्टिकोण, ऑप्शन सी कहता है केवल कॉरपोरेट मानक और ऑप्शन डी कहता है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो स्टूडेंट्स, पेशेवर नैतिकता या व्यावसायिक नैतिकता एक ही चीज़ है। तो जब हम कंटेंट वाले पोर्शंस को कवर कर रहे थे तो उस दौरान मैंने आपको बताया कि एक शिक्षक की व्यावसायिक नैतिकता के गुण किस प्रकार के होने चाहिए, जिसके अंतर्गत हमने बहुत सारे पॉइंट्स पर डिटेल में बात की, समझने की कोशिश की कि एक शिक्षक के व्यावसायिक नैतिकता के गुण किस प्रकार के होने चाहिए। तो उसके दौरान मैंने आपको बताया कि जो व्यावसायिक नैतिकता के मानक होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं आपके व्यक्तिगत मानक और दूसरे होते हैं आपके कॉरपोरेट मानक। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो पेशेवर नैतिकता के मानक में शामिल है व्यक्तिगत और कॉरपोरेट मानक, क्योंकि ऑप्शन बी में कहता है केवल व्यावसायिक मानक या दृष्टिकोण और ऑप्शन सी कहता है केवल कॉरपोरेट मानक, तो ये दोनों ऑप्शन नहीं हो सकते, इसलिए ऑप्शन नंबर डी भी नहीं हो सकता। तो बचा हुआ ऑप्शन आपका ए है कि व्यक्तिगत और कॉरपोरेट मानक जो है वो पेशेवर नैतिकता के मानक में शामिल है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ए। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी ईजिली पहुँच पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि पेशेवर संगठन, पेशेवर आचरण एवं नैतिकता की स्थापना हेतु किन तत्वों को प्रमुख देते हैं या प्रमुखता देते हैं। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया जो पेशेवर संगठन होते हैं या जो व्यावसायिक संगठन होते हैं वो व्यावसायिक आचरण एवं नैतिकता की स्थापना के लिए किन तत्वों को, यानी कि कौन-कौन से तत्व हैं जिनको प्रमुखता देते हैं, यानी कि जिनको महत्व देते हैं। तो अगर आप व्यावसायिक आचरण एवं नैतिकता के आधार पर एक व्यावसायिक संगठन का निर्माण करते हैं, स्थापना करते हैं, तो इसके लिए आप कौन-कौन से तत्वों को प्रमुखता देंगे कि आपके व्यवहार में इस प्रकार के आचरण होने चाहिए जिससे आप अपने व्यावसायिक आचरण एवं नैतिकता को ऊपर उठा सकते हैं। तो इसके अंतर्गत मैंने कंटेंट वाले पोर्शंस में आपके साथ डिस्कस किए हैं कि कुछ व्यावसायिक संगठन जो होते हैं वो व्यावसायिक आचरण एवं नैतिकता में कुछ तत्वों को रखते हैं, जैसे कि आपकी ईमानदारी, दूसरा आपका होता है पारदर्शिता, तीसरा है विश्वसनीयता, चौथा है वस्तुनिष्ठता, पांचवा है जवाबदेहिता और छठा है आपकी वफादारी। यानी कि ये वो कुछ तत्व होते हैं जिनको हम महत्व देते हैं एक पेशेवर आचरण एवं नैतिकता के लिए। यानी कि यदि हम एक पेशेवर आचरण करना चाहते हैं और सही नीति के साथ पेशेवर आचरण को फॉलो करते हैं तो उसके लिए हमें एक पेशेवर संगठन की स्थापना करनी होगी और उसके अंतर्गत हमें कुछ तत्वों को प्रमुखता देनी होगी, जिसके अंतर्गत ईमानदारी, पारदर्शिता, विश्वसनीयता, वस्तुनिष्ठता, जवाबदेहिता और वफादारी जैसे तत्व होते हैं इनको शामिल करना होगा। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो ऑप्शन नंबर ए कहता है ईमानदारी, पारदर्शिता, कर्तव्यनिष्ठा, कानून का पालन। ऑप्शन बी कहता है अपारदर्शिता, अध्ययन, ईमानदारी, कानून का पालन। ऑप्शन सी कहता है ईमानदारी, पारदर्शिता, वफादारी, कानून का पालन। और ऑप्शन डी कहता है धोखेबाजी, गैर जिम्मेदार, पारदर्शिता, कानून का पालन। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पर अपारदर्शिता अध्ययन की बात की गई है, और ऑप्शन नंबर डी भी बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पर धोखेबाजी की बात या गैर जिम्मेदार की बात की गई है, तो ये नेगेटिव पॉइंट्स होते हैं, इसलिए ये दो ऑप्शन तो आपके बिल्कुल भी नहीं हो सकते। अब दो ऑप्शन आपके हैं, एक है आपकी ईमानदारी, ए ऑप्शन पारदर्शिता, कर्तव्य निष्ठा और कानून का पालन, और ऑप्शन नंबर सी है ईमानदारी, पारदर्शिता, वफादारी और कानून का पालन। अब इन दो ऑप्शन में आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि ए के साथ जाए या सी के साथ जाए, बट यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि कंटेंट वाले पोर्शंस में कहीं पर भी हमने कर्तव्य निष्ठा पर बात नहीं की है, और कानून का पालन जो शब्द है ये आपकी विश्वसनीयता के अंतर्गत आते हैं जो कि चारों ही ऑप्शन में आ रहे हैं। तो इसका मतलब चारों ही ऑप्शन में जब आ रहे हैं तो ये तो कानून का पालन करना यानी विश्वसनीयता, आप किसी कानून को बनाते हैं तो उस पर आप पूर्ण रूप से सहमत है, विश्वास है, आपका पूर्ण रूप से विश्वास है कि ये सही है, और जो कानून बनाए जाते हैं वो सभी के लिए, सभी को ध्यान में रखकर किसी के साथ पक्षपात नहीं किया जाता, इसलिए कानून का पालन जो ऑप्शन है वो तो पॉजिटिव ऑप्शन है और इसीलिए चारों में है। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ईमानदारी ए में भी है और सी में भी है, पारदर्शिता ए में भी है और सी में भी है, लेकिन यहाँ पर जो कर्तव्य निष्ठा है और वफादारी है ये दोनों अलग-अलग है, और कर्तव्य निष्ठा कहीं पर हमने बात नहीं की है क्योंकि ये व्यावसायिक आचरण एवं नीति के अंतर्गत इस तत्व को रखा नहीं गया है, तो इसीलिए ऑप्शन ए आपका हो जाएगा गलत, बचा हुआ ऑप्शन सी आपका राइट, और इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन भी यही है कि ईमानदारी, पारदर्शिता, वफादारी एवं कानून का पालन जो है ये वो तत्व है जो एक पेशेवर संगठन की स्थापना के लिए ज़रूरी है। उम्मीद करता हूँ कि आप क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक इजीली पहुँच पाए होंगे और आपने जाना कि किस तरीके के प्रश्न आपके super tet एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। स्टूडेंट्स, इसीलिए जो ये व्यावसायिक आचरण एवं नीति टॉपिक है, आप समझ पा रहे हैं कि इस टॉपिक से रिलेटेड एक प्रश्न तो डेफिनेटली पूछे जाने हैं। अब ये नहीं पता कि हम हमसे कौन सा प्रश्न पूछा जाएगा या किस तरीके के प्रश्न पूछे जाएंगे, ये आप भी नहीं जानते या मैं भी नहीं जानता, वो डिपेंड करता है एग्जामिनर के माइंडसेट पर। हो सकता है एग्जामिनर इस टॉपिक से रिलेटेड दो प्रश्न भी पूछ ले या हो सकता है कि वो एक ही प्रश्न पूछे, लेकिन एक प्रश्न तो निश्चित है। अब कौन सा प्रश्न पूछा जाएगा ये आपको भी नहीं पता है। तो इसीलिए मेरा मानना यह है कि आप कंटेंट को इतने अच्छे से कवर कीजिए और इसको बार बार रिवाइज कीजिए और उसके बाद practice_set को ज़रूर लगाइए, क्योंकि जब तक आप practice_set नहीं लगाएंगे, आप कितने भी कंटेंट पढ़ लीजिए, कुछ भी पढ़ लीजिए, आप कभी भी क्वेश्चंस राइट नहीं कर पाएंगे। ज़्यादातर प्रश्न आपके जो है वो राइट नहीं हो पाएंगे, क्योंकि अगर इस लेवल के प्रश्न आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, आप समझ सकते हैं कि super tet के एग्जाम्स में बच्चे आवेदन तो बहुत बच्चे करेंगे, लगभग 10 लाख प्लस बच्चे होंगे और आपको पता है सीटें कितनी हैं, तो पेपर का जो स्तर होगा वो तो टफ अवश्य होगा, क्योंकि चाहेंगे आयोग कि कम से कम बच्चे पास हो और कम से कम बच्चे पास होंगे तभी उनको चुनने में आसानी होगी, तो इसलिए एग्जाम्स का लेवल तो बहुत ज़्यादा टफ होने वाला है।
और यदि लेवल को वो टफ करते हैं तो इसी तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। और इस तरीके से यदि आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे तो आप तभी बता पाएंगे जब आपके पास इस टॉपिक से रिलेटेड डिटेल नॉलेज होगी और आप चीज़ों को छांट पाएंगे या समझ के आधार पर आप छांट पाएंगे। अगर आप रट्टा मारेंगे तो हो सकता है आप कितने भी प्रश्न कर लीजिए, सौ हज़ार प्रश्न कर लीजिए, लेकिन फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपने जो पढ़ा है अगर उनसे रिलेटेड आ गया तो अच्छी बात है, अदरवाइज़ आप नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आप एक अध्यापक है और आपका रोल है कि आपने डीएलएड और बीएड के प्रशिक्षण के दौरान सिर्फ यही चीज़ें सीखी है। एनसीएफ 2005 में भी आपको यही चीज़ें सिखाया गया कि रटना बिल्कुल मना है। तो अगर रटना बिल्कुल मना है तो आप एक अध्यापक क्यों रट रहे हैं? तो यहाँ पर कुछ कंडीशंस हमारे साथ बनते हैं, क्योंकि चौदह चौदह सब्जेक्ट्स है, आपको बहुत सारी चीज़ें ध्यान भी रखने पड़ते हैं। जैसे करंट अफेयर्स वाला जो पोर्शंस आता है उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें ध्यान रखने होते हैं, लेकिन बार बार रिवाइज करने से आपको रटने की आवश्यकता नहीं होती और आपका माइंड सेटअप इतना खुल जाता है कि आप क्वेश्चंस के राइट ऑप्शंस को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सा क्वेश्चन इसका राइट हो सकता है। तो इसीलिए मेरा मानना यह है कि आप कंटेंट को बहुत अच्छे से कवर कीजिए, उसके प्रॉपर नोट्स बनाइए और उसके बाद उसको बार बार रिवाइज़ करते रहिए और practice_set को ज़रूर लगाएं, क्योंकि बिना practice_set के आप कंटेंट करें चाहे कुछ भी कर लीजिए आप सफल नहीं हो पाएंगे। कहीं ना कहीं आपके जो है जो 30 मार्क्स की साइकोलॉजी आपकी पूछी जाएगी, किसी भी विषय वस्तु को ले लीजिए, अगर प्रैक्टिस आप नहीं करेंगे और आप ये नहीं देखेंगे कि एग्जाम में किस टॉपिक से रिलेटेड कैसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो फिर आप जो है 30 मार्क्स की साइकोलॉजी आपकी है और उसमें लगभग 20, 22, 23, 24 तक स्कोर रहेगा। और ये जो 4, 5, 6, 7 नंबर आप जो कम रहेंगे यही आपको बाहर करने के रास्ते दिखाएंगे, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा हाई है और आपकी तैयारी बेस्ट होनी चाहिए, तभी आप 110 प्लस मार्क्स इजीली गेन कर पाएंगे और आप अपनी सीट को पक्के कर सकते हैं। तो इसीलिए आपको इस तरीके से इस तरीके के प्रश्न यदि आपसे पूछे जाए तो आपको इसके लिए तैयार रहना होगा। इसके लिए आपको प्रॉपर नोट्स प्लस रिवीजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उसके साथ साथ practice_set. जैसे ही आपका लाइफ स्किल का पोर्शंस खत्म होगा, इसके सारे टॉपिक्स कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद मैं आपके लिए एक टेस्ट सीरीज़ लॉन्च करूंगा जिसके अंतर्गत लगभग 1000 से 1100 प्लस प्रश्न होंगे और उनको सॉल्व करने के बाद आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, बस मेरे कंटेंट को आप अच्छे से कवर कर लीजिए और उन प्रश्नों को एक दो बार देख लीजिएगा। उसके बाद आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, बस मेरे कंटेंट को रिवाइज़ करते रहिएगा और जो आपके टेस्ट सीरीज़ आपके लिए बनाए जाएंगे उसको सॉल्व करते रहिएगा। इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न नहीं जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस प्रश्न को भी समझ पाए होंगे और व्यावसायिक आचरण नीति टॉपिक पर बेस्ड किस तरीके के प्रश्न बन सकते हैं इनको भी आप जान पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न आपसे कहता है स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 19 की एक अच्छे पारस्परिक संबंध वाले व्यक्ति का व्यवहार कैसा होता है। देखिए, एक अच्छे पारस्परिक संबंध वाले व्यक्ति का व्यवहार कैसा होता है? ठीक, यानी कि जो अच्छे से कोऑर्डिनेशन बिठाकर चलते हैं, यानी कि जिसका एक दूसरे के प्रति अच्छा कोऑर्डिनेशन होता है, एक दूसरे को समझते हैं बहुत अच्छे से, तो इस प्रकार के व्यक्ति के व्यवहार कैसे होते हैं ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए कहता है मैत्रीपूर्ण, ऑप्शन बी कहता है दोषपूर्ण, ऑप्शन सी कहता है योजनागत और ऑप्शन डी कहता है वैमनस्यपूर्ण। तो आपको बताना है कि अगर कोई व्यक्ति अच्छे पारस्परिक संबंध वाले होंगे तो उनका बिहेवियर कैसा होगा। तो देखिए मैत्रीपूर्ण तो हो सकता है, दोषपूर्ण बिल्कुल भी नहीं हो सकता क्योंकि अच्छे पारस्परिक संबंध वो दर्शा रहे हैं, और योजनागत योजनागत भी नहीं हो सकता क्योंकि योजनागत का मतलब होता है प्लानिंग करना, यानी पहले से प्लानिंग करना। आप किसी व्यक्ति के साथ ये प्लान तो नहीं करके जाते कि मैं इस व्यक्ति के साथ कभी भी झगड़ा नहीं करूंगा या फिर इनके साथ कभी भी मुंह भाषा या लड़ाई नहीं करेंगे, ठीक। तो ये योजनागत आप नहीं करते और अगर करते भी हैं तो कहीं ना कहीं आप गलत हैं, ठीक, क्योंकि अगर हो सकता है कि वो व्यक्ति आपसे नेगेटिव बातें कर रहे हों तो इसका मतलब ये तो नहीं कि आप उनके साथ उनकी बातों को सहमति देंगे, तो इसलिए योजनागत आप व्यवहार नहीं कर सकते। और वैमनस्यपूर्ण का मतलब होता है कि बेईमानी करना, यानी कि धोखेबाजी करना, तो ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता। बचा हुआ ऑप्शन आपका बनता है ए, क्योंकि एक अच्छे पारस्परिक संबंध वाले व्यक्ति हमेशा मैत्रीपूर्ण व्यवहार को प्रदर्शित करते हैं, तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ए। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी ईजिली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, और इस practice_set series का लास्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में आपसे पूछा गया कि किसी भी व्यवसाय में व्यक्ति को किस प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है, यानी कि कोई भी व्यवसाय होगा एक व्यक्ति को किस प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है, ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए कहता है लंबी अधिगम प्रक्रिया से, ऑप्शन बी कहता है संवेगात्मक प्रक्रिया से, ऑप्शन सी कहता है क्रियात्मक प्रक्रिया से, और ऑप्शन डी कहता है ये सभी। तो आपको बताना है कि आप कोई भी बिजनेस में हैं, कोई भी ऑक्यूपेशंस में हैं, कोई भी ऑक्यूपेशंस आप करते हैं तो इससे आपको किस प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। तो देखिए लंबी अधिगम प्रक्रिया यानी कि आप एक लंबे समय से कुछ ना कुछ सीखते जाते हैं और अपने लाइफ में आगे बढ़ते जाते हैं। संवेगात्मक प्रक्रिया, क्रियात्मक प्रक्रिया, ये सभी। तो ऑप्शन बी देखिए सिर्फ संवेगात्मक प्रक्रिया भी नहीं हो सकता और क्रियात्मक प्रक्रिया भी नहीं हो सकता, क्योंकि एक लंबी अधिगम प्रक्रिया का मतलब इसके अंतर्गत आपकी शारीरिक प्रक्रियाएं, मानसिक प्रक्रियाएं, संवेगात्मक प्रक्रियाएं, क्रियात्मक प्रक्रियाएं, नैतिक प्रक्रियाएं, ये सभी आपके लंबी अधिगम प्रक्रिया के अंतर्गत आते हैं। तो ये जो बाकी ऑप्शन है ये सिर्फ आपको ऑप्शन पूरे करने के लिए दिए गए हैं, क्योंकि तीनों ही ऑप्शन जो है कहीं ना कहीं सही नहीं है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में अगर मैं आपके लिए लिख देता कि नैतिक प्रक्रियाएं, तो वो भी सही हो जाता। तो इसका मतलब हमें ऐसा ऑप्शन देखना होगा जिसके अंतर्गत सभी चीज़ें आ जाएंगे। तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि लंबी अधिगम प्रक्रिया के दौरान आपको जो है किसी भी व्यवसाय में से गुजरना होता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ए। और कंटेंट वाले पोर्शंस में भी मैंने आपको बताया है कि किसी भी व्यवसाय में व्यक्ति को एक लंबी अधिगम प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ए। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पाए हैं और इन प्रश्नों को भी समझ पाए होंगे ईजिली और जान पाए होंगे कि इस टॉपिक से रिलेटेड किस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम्स में बन सकते हैं।
लेकिन अगर कोई भी डाउट्स आपके मन में बनता है इन प्रश्नों को लेकर तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊँ तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।